नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज की चौथी किस्त रोजगार सृजन करने के उद्देश्य पर केंद्रित होगी। उन्होंने कहा कि चौथी किस्त कोयला खनिज, रक्षा उत्पादन, नागरिक उड़ान क्षेत्र, बिजली वितरण कंपनियों, परमाणु ऊर्जा क्षेत्र के सुधारों पर केंद्रित है। वित्त मंत्री ने कोयला क्षेत्रों में अधिक से अधिक रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए पचास हजार करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में येलो अलर्ट जारी किया गया है। आज चक्रवाती तूफान अम्फन के भी आने की संभावना है। राजधानी रांची और उसके आसपास के क्षेत्रों में बादल के साथ मेघ गरज और हल्की बारिश होने की संभावना है। झारखंड के देवघर, खूंटी, रांची, चाईबासा में बारिश की संभावना है। मुख्यमंत्री ने कहा, कोई भी मजदूर पैदल न जाए, सभी पुलिस अधिकारी सुनिश्चित करें। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि सभी जिला के अधिकारी और पुलिस यह सुनिश्चित करें कि कोई भी व्यक्ति पैदल अपने गंतव्य तक न जाए। सभी अधिकारी पूरी संवेदनशीलता के साथ ऐसे सभी लोगों की पूरी देखभाल करते हुए समूह बनाकर उनकी स्वास्थ्य जांच कर बसों एवं अन्य वाहनों के द्वारा उनके गंतव्य तक सुनिश्चित पहुंचाए। उन्होंने कहा कि झारखंड से अन्य राज्यों तक जाने वाले मजदूरों के लिए भी उनके नोडल अधिकारियों से संपर्क रखते हुए उन्हें अपने गृह भेजा जाए। झारखंड में आज दो नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें रांची के इटकी से एक और गढ़वा जिला से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 215 से बढ़कर 217 हो गई, जबकि 213 लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या नब्बे हज़ार छः सौ अड़तालीस है, जबकि चौंतीस हज़ार दो सौ चौबीस लोग स्वस्थ हुए और अट्ठाईस सौ इकहत्तर लोगों की मृत्यु हुई। लाह उत्पाद को कृषि का दर्जा, मुख्यमंत्री। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड लौट रहे प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए अधिकारियों के साथ बैठक की और यह जानने की कोशिश की कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाह के माध्यम से रोजगार दिया जा सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि झारखंड में सबसे अधिक लाह का उत्पाद होता है। यदि सरकारी स्तर पर ध्यान दिया जाए तो लाह राज्य के लोगों को कमाई का बड़ा जरिया हो सकता है। इसके लिए कृषि का दर्जा मिलना चाहिए। महिलाओं के नाम पर एक रुपए की रजिस्ट्री हुई बंद। खबरों के अनुसार राज्य सरकार ने महिलाओं के नाम पर 50 लाख रुपए तक की अचल संपत्ति का एक रुपए में रजिस्ट्री की सुविधा वापस ले ली है। मुख्यमंत्री ने कहा कि संक्रमण से उत्पन्न हुए आर्थिक कारणों के मद्देनजर रखते हुए राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है।
जनधन खाता नहीं तो पुराना खाता को बदलवाए जनधन में। खबरों के अनुसार केंद्र सरकार ने महिला जनधन खाता धारकों को पाँच सौ रुपये की दूसरी किस्त खाते में भेज दी है, जिससे देश भर के गरीब लोगों की आर्थिक मदद मिल रहा है। ऐसे में यदि आपके पास जनधन खाता नहीं है तो आप पुराने खातों को भी बैंक जाकर जनधन खाता में बदल सकते हैं, जिससे कि आपको पाँच सौ रुपये की आर्थिक मदद मिल सके। Jharkhand High court में ई सेवा केंद्र शुरू। खबरों के अनुसार Jharkhand High court के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन ने ई सेवा केंद्र का ऑनलाइन उद्घाटन किया। ई सेवा केंद्र में उच्च न्यायालय आने वाले याचिकाकर्ताओं एवं वकीलों के लिए व्यापक सुविधाओं को ध्यान में रखा गया है। ई सेवा केंद्र के माध्यम से अब सभी लोगों को आवश्यक जानकारी उपलब्ध हो सकेगी। मुख्य न्यायाधीश ने कहा, जल्द ही सभी जिला अदालतों में भी ई सेवा केंद्र का स्थापित किया जाएगा। वाहन चेकिंग के दौरान एक दिन में 20 लाख का कटा चालान। खबरों के अनुसार लॉकडाउन की वजह से शहर में चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। बेवजह घूमने वालों का चालान काटा जा रहा है। ऐसे में रांची पुलिस ने पूरे शहर में चेकिंग अभियान के दौरान 20 लाख का चालान काटा है। चेकिंग अभियान रातू रोड चौक, लालपुर चौक, पिस्का मोड़, कंटा टोली सहित अन्य थाना क्षेत्रों में चलाया गया, जिसमें कुल आठ सौ इक्यावन वाहन का चालान लगभग 20 लाख तक काटा गया। आईआईटी और एनआईटी में छह राउंड की होगी काउंसलिंग। खबरों के अनुसार संक्रमण को देखते हुए आईआईटी एवं एनआईटी व अन्य तकनीकी संस्थानों में दाखिला के लिए काउंसलिंग का राउंड घटाकर छह राउंड करने का प्रस्ताव कमेटी को भेजा गया है। यह प्रस्ताव पास होने के बाद काउंसलिंग सिर्फ छह राउंड में होगी। दुमका जिला हुआ संक्रमण मुक्त। खबरों के अनुसार दुमका जिला के दोनों पॉजिटिव मरीज की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। उपायुक्त राजेश्वरी ने बताया कि दोनों के दूसरे और तीसरे रिपोर्ट निगेटिव प्राप्त हुई है। जल्द ही अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। इनके ठीक होते ही दुमका जिला संक्रमण मुक्त हो गया है। हम आपको बता दें कि दुमका जिला में 810 सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे। लॉकडाउन में सबसे अधिक श्रमिक ट्रेनों से झारखंड लौटे प्रवासी मजदूर। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने जानकारी दी कि देश में झारखंड ही एक ऐसा राज्य है जिसने लॉकडाउन में सबसे अधिक विशेष श्रमिक ट्रेनों के माध्यम से प्रवासी नागरिकों की घर वापसी सुनिश्चित करने का काम किया। उन्होंने बताया कि झारखंड में अब तक 104 स्पेशल ट्रेन आ चुकी है और छप्पन स्पेशल ट्रेनों अगले तीन दिनों के अंदर झारखंड के विभिन्न स्टेशनों पर पहुंचेगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि लगभग सात लाख लोगों ने पंजीकरण कराया है। झारखंड सरकार सभी को घर वापस लाने के लिए प्रयासरत है।
महाराष्ट्र से डाल्टनगंज पहुंचे 1600 प्रवासी मजदूर। खबरों के अनुसार महाराष्ट्र के पनवेल में फंसे झारखंड के विभिन्न जिलों के 1600 प्रवासी मजदूर श्रमिक स्पेशल ट्रेन के माध्यम से पलामू जिला के डाल्टनगंज स्टेशन पहुंचे। सभी मजदूरों का थर्मल स्कैनिंग व स्वास्थ्य जांच प्रक्रिया पूरी करने के बाद उन्हें अपने जिला तक भेजा गया। सड़क हादसे मामले में सीएम हेमंत ने जताया दुख। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने उत्तर प्रदेश के औरैया में सड़क हादसे में श्रमिकों की मौत पर दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि श्रमिक देश के मुख्य स्तंभ है एवं उनकी सेवा और सुरक्षा हम सभी का पहला कर्तव्य है। हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के औरैया में शनिवार सुबह साढ़े तीन बजे सड़क हादसा हुआ, जिसमें 24 श्रमिकों की मौत हुई, जिसमें बोकारो जिला के सात श्रमिकों की मौत हुई है। गढ़वा जिला के सात युवक सोन नदी में डूबे, सभी की मौत। खबरों के अनुसार गढ़वा जिला के कांडी प्रखंड के डुमरसोता गांव के सात युवक का सोन नदी में डूबने से मौत हो गई। सभी युवक सोन नदी में नहाने के लिए गए थे। सात में से छह युवक का शव गोताखोर द्वारा निकाल लिया गया है, जबकि एक के शवों की तलाश में गोताखोर जुटे हुए हैं। झारखंड को मिला चौरासी सौ पीपीई किट। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren से कांके रोड स्थित आवास में टाटा का एक ट्रस्ट ने संक्रमण से निपटने के लिए चौरासी सौ पीपीई किट सहित अन्य स्वास्थ्य सुरक्षा उपकरण देकर राज्य सरकार का सहयोग किया। उपायुक्त मजदूरों को कराए क्वारंटाइन सचिव। खबरों के अनुसार मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने बाहर से आने वाले मजदूरों, छात्रों को क्वारंटाइन कराने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी जिला के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान कहा कि मजदूर बड़ी संख्या में अपने घर लौट रहे हैं। किसानों के लिए ई नैम पोर्टल से सीधे बिक्री। खबरों के अनुसार ई नैम पोर्टल के माध्यम से किसान अपने खेतों से ही सीधे बिक्री कर सकते हैं। रांची में 15 क्विंटल तरबूज की बिक्री ई नैम पोर्टल के माध्यम से किया गया। इसके द्वारा ऑनलाइन बोली लगाई जाती है। झारखंड में लॉकडाउन का निर्णय आज। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एक बार फिर से दोहराया है कि झारखंड में लॉकडाउन 4.0 पर निर्णय केंद्र सरकार की गाइडलाइन के बाद लिया जाएगा। केंद्र सरकार की गाइडलाइन की समीक्षा के बाद झारखंड में छूट पर विचार किया जाएगा, जो आज निर्णय किया जा सकता है।
मुख्यमंत्री ने श्रमिक मजदूरों से की अपील, पैदल न जाए घर तक पहुंचाएगी सरकार। खबरों के अनुसार उत्तर प्रदेश में हुए भीषण सड़क हादसे को देखते हुए झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मजदूरों से अपील की है, कोई भी अपने गंतव्य की ओर पैदल न जाए, सरकार उनको घर भेजने की व्यवस्था करेगी। सांसद अन्नपूर्णा ने कहा, महिला विरोधी है हेमंत। खबरों के अनुसार कोडरमा सांसद अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि झारखंड की हेमंत सरकार महिला विरोधी है। राज्य की पूर्व रघुवर दास ने महिला सशक्तिकरण को ध्यान में रखकर एक रुपये में रजिस्ट्री कराने का अधिकार दिया, जिसे वर्तमान सरकार ने बंद कर दिया। एचईसी से जल्द वेतन भुगतान करने की मांग। खबरों के अनुसार एचईसी मजदूर संघ के महामंत्री ने प्रबंधन से अविलंब वेतन भुगतान करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि वेतन नहीं मिलने से कर्मियों की स्थिति खराब होती जा रही है। हिंद पीढ़ी में माहौल बिगाड़ने का प्रयास। खबरों के अनुसार हिंद पीढ़ी क्षेत्र में उपद्रवियों द्वारा अशांति पैदा करने की कोशिश की गई। जानकारी मिलते ही त्वरित कार्रवाई करते हुए रांची उपायुक्त राय महिमापत एवं वरीय पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे एवं मामले को शांत कराया। कांग्रेस ने पैंतीस हजार मजदूरों की सूची मुख्य सचिव को सौंपी। खबरों के अनुसार कांग्रेस कमेटी ने प्रवासी मजदूरों की सुरक्षित वापसी के लिए हेल्पलाइन डेस्क व समिति द्वारा एक सप्ताह में प्राप्त जानकारी के आधार पर पैंतीस हजार लोगों की सूची मुख्य सचिव को सौंपी। रघुवर दास ने कहा, मजदूरों को जल्द वापस लाए सरकार। खबरों के अनुसार पूर्व मुख्यमंत्री ने तमिलनाडु, मुंबई, केरल सहित अन्य स्थानों पर फंसे आदिवासी कामगारों को जल्द घर वापस लाने के लिए सरकार से मांग की है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार संवेदनशील बने, भारत सरकार रेल चलाने के लिए तैयार है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.